एपिसोड की शुरुआत जॉय और उसके डॉग गिलियन से होती है। वो दोनों zombie apocalypse के बाद से बेसमेंट में रह रहे थे। जॉय अपना टाइम फुटबॉल रीरन्स देखकर और सुडोकू खेलकर बिताया करता था। बीच बीच में जॉय गिली को फ्रेश होने के लिए बेसमेंट के बाहर भी ले जाया करता था। एक दिन जॉय गिली को बेसमेंट के बाहर लेकर आया था। तब कुछ ज़ॉम्बीज उन्हें घेर लेते हैं। जॉय अपने चारों ओर स्पाइक्स का एक घेरा खड़ा कर देता है, लेकिन एक zombie उस घेरे को तोड़ता हुआ अंदर आ जाता है। गिली उसे देख लेता है और उस पर अटैक कर देता है। गिली zombie का सामना नहीं कर पाता और zombie उसे बाइट कर लेता है। जॉय को गिली की मौत का बहुत अफसोस होता है। वो उसे बरी कर देता है। जॉय अब अकेला रह जाता है। वो डिप्रेशन में चला जाता है। जॉय की सुडोकू बुक्स भी पूरी भर चुकी थी। एक दिन जॉय अपना पुराना सामान देखता है। उसमें उसे एक लेडी के साथ हुई अपनी कुछ पुरानी ऑनलाइन चैट्स दिखाई देती हैं। जॉय उन चैट्स को पढ़ता है और उस लेडी से रूबरू होने का मन बना लेता है। जॉय अपनी मोटर बाइक को तैयार करता है और वहाँ से निकल जाता है। रोड पर बिखरे हुए स्पाइक से जॉय की मोटरसाइकिल के टायर खराब हो जाते हैं। उसे उसी जगह उतरना पड़ जाता है। जॉय आगे बढ़ता है, लेकिन उसका पैर एक ट्रैप पर पड़ जाता है और वो एक जाल में फंस जाता है। जाल में बंधी हुई बैल की आवाज़ सुनकर zombie जॉय के पास पहुँच जाते हैं। एक लेडी evie तुरंत ही जॉय के पास आकर उस zombie को मार डालती है। evie जॉय के जाल को काट कर उसे फ्री करके अपने कॉटेज में लेकर कुर्सी से बाँध देती है। evie जॉय को बताती है कि वो एक स्पिरिचुअल पर्सन है और वो गॉड से किसी के वहाँ आने के लिए प्रे कर रही थी। गॉड ने उसकी सुन ली थी और जॉय अपनी मोटर बाइक पर वहाँ आ पहुँचा था। जॉय evie को बताता है कि उसकी मोटर बाइक में एक किल स्विच लगा हुआ है, जिसके कारण उसकी मोटर बाइक उसके अलावा और कोई नहीं चला सकता। evie जॉय को अपने साथ चलने के लिए कहती है। वो उसे गन पॉइंट पर लिए हुए थी। evie को उस एरिया की रोड्स और वहाँ लगे हुए ट्रैप्स का आइडिया था। वो लगातार जॉय को गाइड कर रही थी। वो दोनों ओहियो से travel करते हुए मिशिगन तक पहुँच जाते हैं। वहाँ वो दोनों रुक जाते हैं। evie जॉय के स्टफ को चेक करने लग जाती है। जॉय को evie ने हैंडकफ्स पहना दिए थे ताकि वो कहीं भी भाग ना सके। evie को जॉय का प्राइवेट जर्नल मिल जाता है। वो उसे पढ़ने लग जाती है। जॉय ये देखकर गुस्से में आ जाता है और evie को जर्नल वापस रखने के लिए कहता है। evie जॉय को इग्नोर करके उसके जर्नल को जोरों से पढ़ने लग जाती है। अगले दिन वो दोनों फिर आगे की ओर रवाना हो जाते हैं। रात में वो दोनों फिर एक जगह पर रुक जाते हैं। इस बार उनका सामना कुछ ज़ॉम्बीज से होता है। जॉय evie से अपने हैंडकफ्स खोलने के लिए कहता है। evie जॉय की इस रिक्वेस्ट को इग्नोर करके उसके हाथ में वेपन्स पकड़ा देती है और खुद भी ज़ॉम्बीज का सामना करने लग जाती है। इतना समय एक दूसरे के साथ बिताने के बाद दोनों एक दूसरे के ऊपर भरोसा करने लगे थे। evie जॉय के हैंडकफ्स खोल देती है। वो दोनों फिर आगे की ओर रवाना हो जाते हैं। जॉय evie से पूछता है कि वो कहाँ जाना चाहती थी। evie के बताने पर जॉय को पता चलता है कि उन दोनों का डेस्टिनेशन एक दूसरे से सिर्फ़ टेन माइल्स की दूरी पर है। evie जॉय को अपनी प्री apocalypse की लाइफ के बारे में और अपने हस्बैंड के बारे में बताती है कि वो अपने आप को खो चुकी थी, पर अब वो बहुत कुछ संभल गई है। evie जॉय को बताती है कि उसका हस्बैंड अपनी नेगेटिव एनर्जी को खत्म करने के लिए उन लोगों की पिक्चर्स बनाया करता था जो उसे पागल समझा करते थे। evie को लगता था कि उसने evie की पिक्चर भी ज़रूर बनाई होगी, क्योंकि वो दोनों एक दूसरे से सेपरेट होने से पहले एक दूसरे को बहुत कुछ कहा करते थे। evie अपने हस्बैंड से एक बार फिर से मिलना चाहती थी और उसके साथ अपनी लाइफ दोबारा शुरू करना चाहती थी। जॉय अपना जर्नल evie को पढ़ने के लिए दे देता है। अगले दिन सुबह जॉय आगे जाने के लिए मोटर बाइक पर बैठ जाता है और evie को आवाज़ देकर बुलाता है। evie जॉय को अंदर बुला लेती है। evie जॉय को बताती है कि उसे उस लेडी की एग्जैक्ट लोकेशन का पता चल चुका है जिससे जॉय मिलना चाह रहा था। जॉय को लगता है कि वो लोग 12 घंटे से भी कम समय में वहाँ पर पहुँच जाएँगे, तभी उनकी मोटरसाइकिल कोई लेकर चला जाता है। मोटर बाइक चोर वहाँ पर एक मेमने को बाँध कर चला गया था। जॉय evie की गन ले लेता है और मोटर बाइक चोर के पीछे भागता है। वो उसके ऊपर गोलियाँ चलाता है, लेकिन देखता है कि गन खाली थी। जॉय को evie के ऊपर गुस्सा आता है कि वो अभी तक खाली गन लेकर उसे बेवकूफ़ बना रही थी। वो दोनों पैदल ही अपने डेस्टिनेशन की ओर बढ़ने लग जाते हैं। evie मेमने को कैरी कर रही थी। उन लोगों का पूरा सामान बाइक के साथ चला गया था। जॉय को लगता है कि मेमने के रूप में उनके पास फ़िलहाल खाना मौजूद है। evie को जॉय की ये बात पसंद नहीं आती। दोनों में बहस होती है। दोनों अपने अलग अलग रास्ते पर आगे बढ़ जाते हैं। जॉय मैप को फॉलो करता हुआ एक सुनसान घर के सामने पहुँच जाता है। ये वही घर था जिसे जॉय ढूंढ रहा था। जॉय को चारों ओर से वॉकर्स घेर लेते हैं। जॉय को एक जगह लगा हुआ कैमरा दिखाई देता है और वो उसके सामने जाकर उन शब्दों को चिल्लाकर बोलने लग जाता है जिन्हें वो और वो लेडी एक दूसरे को कहा करते थे। तभी एक ट्रैप डोर खुल जाता है और जॉय उसके अंदर नीचे गिर जाता है। जॉय के पैर में चोट लग जाती है, लेकिन वो सांड्रा को अपने सामने देखकर खुश हो जाता है। इसी बीच evie अपने हस्बैंड के कैबिन तक पहुँच जाती है। वो अपने हस्बैंड का नाम लेकर पुकारती हुई कैबिन के अंदर घुस जाती है। कैबिन में पेंटिंग्स के अलावा कोई नहीं था। evie पेंटिंग्स चेक करती है, उसे अपनी पेंटिंग दिखाई देती है जो कि प्यार से बनाई गई थी। इधर सांड्रा भी जॉय से मिलकर बहुत खुश होती है। जॉय लंगड़ा रहा था। सांड्रा उसे अंदर जाने में मदद करती है। सांड्रा जॉय को एक ब्राउनी खाने के लिए देती है। सांड्रा को विश्वास नहीं हो रहा था कि जॉय उससे मिलने के लिए इतनी दूर आया था। सांड्रा जॉय से पूछती है कि रात बहुत हो चुकी है और अब क्या जॉय वहाँ पर रुकने वाला था। सांड्रा जॉय को वहीं पर छोड़कर फ्रेश अप होने के लिए चली जाती है। सांड्रा जब तक लौट कर आती है तब तक जॉय ब्राउनी के नशे में धुत हो चुका था। सांड्रा जॉय से किसी फेवरेट चीज यानी कि गिली या फुटबॉल के बारे में सोचने के लिए कहती है। जॉय को अब हेलुसिनेशन होने लग जाते हैं। सांड्रा उसे जिप लॉक से बाँध देती है और उससे उस जगह आने का कारण पूछने लग जाती है। सांड्रा ने अजीब तरह का मेकअप कर लिया था और जॉय के गले के ऊपर वो जोरों से वार करने लग जाती है। सांड्रा के लगातार पूछने पर जॉय उसे बताता है कि वो सांड्रा से मिलने के लिए इतनी दूर आया था। सांड्रा एक बार फिर जॉय की नेक पर वार करती है। साथ ही साथ वो चिल्लाती जा रही थी कि उसे जॉय के ऊपर भरोसा नहीं है और जॉय उसकी जगह को चुराने के लिए वहाँ पर आया था। सांड्रा जॉय को बताती है कि एक आदमी उसके प्लेस में घुस आया था। सांड्रा डर गई थी कि वो उससे उसकी जगह को छीन लेगा। तब सांड्रा ने उस आदमी को मार डाला था और उसकी वॉच को उसने रख लिया था। सांड्रा कैबिनेट में लगी हुई वॉचेस को देखती है और जॉय की वॉच उतार लेती है, यानी कि सांड्रा ने अभी तक बहुत से आदमियों को मार डाला था। सांड्रा मीट काटने वाले चाकू से जॉय को मारने की कोशिश करती है, लेकिन उसका चाकू evie के दिए हुए क्रिस्टल पर लगता है और जॉय बच जाता है। सांड्रा के घर का अलार्म बजने लग जाता है। सांड्रा जॉय को पोल से बांध देती है। इधर बाहर आने वाली evie थी जिसके कारण अलार्म बज रहा था। सांड्रा उसका welcome करती है और उसे ब्राउनी खाने के लिए देती है। evie सांड्रा को उसके स्क्रीन नाम से बुलाती है। सांड्रा evie को पहचान नहीं पाती। evie सांड्रा को जॉय के बारे में बताती है। पहले तो सांड्रा बनने की कोशिश करती है कि वो किसी भी जॉय को नहीं जानती, लेकिन उसके तुरंत बाद वह evie को बताती है कि जो शायद रास्ता भूल चुका है क्योंकि वह अभी तक वहाँ पर नहीं पहुँचा था। सांड्रा नोटिस करती है कि ब्राउनी ने evie को अभी तक इफेक्ट नहीं किया था। वो evie को और ब्राउनी ऑफर करती है। evie को सांड्रा के बिहेवियर से उसके ऊपर शक हो गया था। evie सांड्रा के ऊपर अटैक कर देती है। सांड्रा नीचे गिर जाती है। evie अपने मेमने को खोलने लग जाती है। उसे जॉय की आवाज सुनाई देती है। evie जॉय को फ्री करवा देती है। सांड्रा एक चाकू लेकर दौड़ती हुई जॉय और evie की ओर उन्हें मारने के लिए आती है। जॉय मीट क्लेवर सांड्रा को निशाना बनाकर फेंकता है और सांड्रा मारी जाती है। जॉय बंकर से बाहर निकल जाता है। वो मेमने को और evie को बाहर आने में हेल्प करता है। evie को बाहर निकलते समय ज़ॉम्बीफाइड सांड्रा दिखाई देती है। ज़ॉम्बीफाइड सांड्रा evie को पकड़ने की कोशिश करती है। evie बाहर निकलकर तेजी से बंकर के दरवाजे को बंद कर देती है। evie और जॉय रात एक ब्रिज के ऊपर बिताते हैं। उनके चारों ओर बहुत सारे ज़ॉम्बीज मरे हुए थे। सुबह जॉय अपनी जान बचाने के लिए evie को thanks कहता है। दोनों एक दूसरे को हग करते हैं और लाइफ को नए सिरे से शुरू करने का सोचते हैं। वो दोनों अपने मेमने का नाम स्किपर रख देते हैं और बातें करते हुए एक और चले जाते हैं।